हेलो एवरीवन, तो आज आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे, Pinky's kitchen के चैनल पे। और मैं जो आज रेसिपी लेके आई हूँ वो एक मिठाई है, स्वीट रेसिपी है। तीज त्यौहार आने वाले हैं और आप चाहेंगे नहीं कि मैं मिठाई आप लोगों को बना के दिखाऊं, तो आप लोगों के लिए मैं आज स्पेशल एक मिठाई लेके आई हूँ। और ये इस मिठाई को बनाने का जो काम है वो बहुत ही आसान है, बिना किसी झंझट के, और बहुत ही यमी सी ये मिठाई आपकी बनके तैयार हो जाएगी। अगर आपको बाहर नहीं भी जा पा रहे हैं, अगर कहीं लॉकडाउन है या नहीं भी लॉकडाउन है फिर भी नहीं जा बाहर जा पा रहे हैं, तो ये यमी सी एक मिठाई आप लोग अपने घर में बनाइए और खाइए। ये देखिए, इसको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए। तो ये Suji Ki mithai है और Suji Ki mithai बनाने के लिए तो हमारे kitchen में आपको चलना पड़ेगा और देखेंगे कैसे बनाते हैं। तो यहाँ मैं एक फ्राइंग पैन ली हूँ, मतलब कढ़ाई लिया है, और इसमें दो चम्मच मैं घी डालूंगी और घी को बस थोड़ा सा गर्म करना है, क्योंकि ये थोड़े चौड़े वाले मैंने लिए हैं कढ़ाई, इसमें थोड़ा अच्छे से बन जाता है कोई भी रेसिपी। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप सूजी। आप कोई भी चीज़ का मेजरमेंट बना लें और फिर उससे डाल लें, आधा कटोरी या एक कटोरी या एक कप, इस तरीके से। और इसे अब हम भूनेंगे। तो भूनने के लिए इसे हमें बिल्कुल ही लाल नहीं करना है या इसको पकाना नहीं है, हल्का हल्का सौते करना है, जिससे कि ये घी जो है इसके अंदर चला जाए। बस इतना ही हमें इसको सेकना है। और ये जब गर्म हो जाएगा तो इसको अलग से किसी थाली में हमें निकाल लेना है, कोई किसी भी बर्तन में निकाल लेंगे, जिससे कि ये थोड़ा ठंडा होता रहेगा। और चलिए अब हम आगे इसकी रेसिपी बनाएंगे। इसके लिए ऐसे इस तरीके से इसको थोड़ा खोल के रख दें, जिससे ये ठंडा हो जाएगा। तो फिर हम उसी कढ़ाई में फिर से दो चम्मच घी ले रहे हैं। तो ये सिर्फ दो चम्मच में बनने वाली ये रेसिपी है, तो आप लोग बनाना नहीं चाहेंगे, झटपट बनाइएगा। तो इस दो चम्मच घी के अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप और थोड़ा सा और घी दूध। ये देखिए, डेढ़ नहीं है, थोड़ा जैसे वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव समझ लीजिए, इतना ही है। और सवा कप पानी डाला है मैंने और इसको हम चलाते रहेंगे। जब ये थोड़ा सा उबल जाएगा हल्का सा, तो इसके अंदर हम डालेंगे इस तरीके से कुछ देर उबाल लीजिए, कम से कम एक उबाल आना चाहिए। इसमें हम डालेंगे पीसी हुई चीनी। तो पीसी हुई चीनी डालने के लिए आपको चीनी को पीसना पड़ेगा, या अगर बाहर मार्केट में बूरा मिलता है आप वो भी ला सकते हैं। इसमें मोटी वाली चीनी डालेंगे तो वो बहुत पानी जैसा हो जाएगा। और इस तरीके से इसको हमें खौला लेना है। इसके अंदर हम डाल रहे हैं इलायची पाउडर। अगर आपके पास इलायची पाउडर नहीं हो तो रोज़ एसेंस आता है या कोई भी एसेंस आता हो, क्योंकि मिठाई में अक्सर हाँ खुशबू के लिए कुछ ना कुछ दिया जाता है, तो जो भी आपके पास हो वो आप डाल सकते हैं। और इसको बस अब इतना ही उबालना है हमें। इसके बाद जो हमने सूजी को निकाल के रखा था उस सूजी सूजी को इसके अंदर, सूजी या रवा आप जो भी बोलते हो वो आप इसके अंदर डाल दीजिए। और इसको अब हम तुरंत चलाना शुरू करेंगे। गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए, फटाफट इसको मिलाना है हमें, तो बहुत जल्दी ये सूख जाएगा। क्योंकि हमने इसमें सिर्फ डेढ़ कप दूध डाला है। अगर आप थोड़ा सा और दूध डालेंगे तो ये थोड़ी देर के लिए नहीं सूखेगा। बस इसको इस तरह से तरीके से मिला देना है, इसको ज़्यादा देर हमें नहीं चलाना। और हाँ, एक बात और, आंच को आप कम करके रखेंगे। आंच को अगर आपने ज़्यादा तेज़ करके रखा गैस को तो ये फिर बहुत जल्दी दरदरा सा हो जाएगा और वो फिर मिठाई बन नहीं पाएगी। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ टूटी फ्रूटी जो रेड कलर का है। आपके पास जो भी टूटी फ्रूटी हो वो आप लोग इसके अंदर डाल लीजिए, या फिर टूटी फ्रूटी बनाने की रेसिपी आ, मैं आगे हो सकता है तो मैं डालूँगी, अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा फूड कलर। तो फूड कलर आपके पास ये वाली हो तो ठीक है, ये केक में डालने वाली कलर है। बाकी अगर आपके पास कोई पाउडर वाली भी हो तो उसमें थोड़ा सा पानी मिला के और इस तरीके से डाल दीजिए। तो मैंने यहाँ पे ब्लू कलर का डाला है, आपके पास जो भी हो वो कलर आप डाल लीजिए और इसको अच्छे से मिला लीजिए। ये बहुत अच्छे से कढ़ाई में नहीं मिलेगा। और इसको अब हम थोड़ा सा मिला के फिर हम किसी और बर्तन में इसको शिफ्ट करेंगे, जिससे कि ये हल्का सा ठंडा होगा, फिर वहाँ पे इसे हम मिलाएंगे। तो चलिए इसको हम एक थाली में निकाल लेते हैं, जिस थाली में पहले सूजी निकाला था उसी थाली में, और इसे हम फैला के रख देंगे क्योंकि अभी ये बहुत गर्म है तो हाथ से मिलाना नहीं चाहिए। इस तरह ज़्यादा गर्म होता है कोई चीज़ तो उसे हाथ से नहीं मिलाएं, कलछी से आप जितना हो सकता है मिला लें, लेकिन फिर बाद में जब ठंडा होगा फिर हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। तब तक इसकी भरावन के लिए हम तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैं एक कटोरी नारियल ले रही हूँ, नारियल का पाउडर, सूखा नारियल का पाउडर। इसमें थोड़ा सा किशमिश डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स आपके पास जो भी हो वो आप डाल सकते हैं, पिस्ता थोड़ा सा और थोड़ा सा बादाम डालेंगे। इन सबको हमने बारीक काट लिया है, आप भी इसी तरीके से काट लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इसके बाद इसमें डालेंगे कंडेंस्ड मिल्क। कंडेंस्ड मिल्क के बदले अगर आपको पास नहीं है ये कंडेंस्ड मिल्क तो आप दूध और चीनी को घोल के पहले ही रख लें और फिर उसमें डालें, लेकिन कंडेंस्ड मिल्क ही डालेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और इसके बंधने के लिए थोड़ा सा दो चार बूंद या एक चम्मच आप दूध डाल लें। और इसको अब हम मिला लेंगे अच्छे से और इसको गीला नहीं रखना, क्योंकि गीला हो जाएगा तो फिर आपकी रेसिपी नहीं बन पाएगी अच्छे से। तो ये चम्मच से नहीं होगा, मैं हाथ से ही आपको मिला के दिखाती हूँ कि कुछ इस तरीके से, क्योंकि नारियल का पाउडर काफ़ी सूखा होता है तो उसको बांधने के लिए हमें कंडेंस्ड मिल्क ज़रूर चाहिए। और मैं हो सकता है अगली रेसिपी कंडेंस्ड मिल्क की ही डालूँ, तो आप लोग उसको देख लीजिएगा। और घर में बहुत सारी मिठाइयाँ उससे बन जाती हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने मिला लिया और इसे अब हम छोटे-छोटे लड्डू की तरह, बिल्कुल ही छोटे-छोटे लड्डू की तरह हल्का सा हाथ पे दूध लगा लिया मैंने और फिर इसे हम बना लेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से छोटे-छोटे लड्डू हमें बना लेने हैं। तो ये हमारी लड्डू अब तैयार हो गई और जो सूजी का हमने मिक्सचर डाला था वो भी अब ठंडा हो गया है। तो इसमें थोड़ा सा चाहे तो आप घी डाल लें और फिर इसे अच्छे से मिला लें। थोड़ा सा मैंने मिला लिया है और देखिए इसका कलर कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और जब मैंने बनाई तो ये काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। तो देखिए इसको मैंने अच्छे से मिला लिया है, हल्का सा मैंने घी डाला ऊपर से और उसके बाद चलिए अब हम लड्डू को बनाना शुरू करते हैं। तो लड्डू बनाने के लिए चाहे तो आप इस तरीके से गोल गोल बना लें और उसके अंदर इस लड्डू को, नारियल वाले लड्डू को इसको भर लें, और या नहीं तो आपको अगर और भी कोई शेप चाहिए तो जैसे कि अभी मैं बना रही हूँ उस शेप में भी आप इसको बना सकते हैं या फिर गोल भी बना सकते हैं। शेप आपके ऊपर है, कोई भी डिज़ाइन आप अपने हिसाब से डालिए, आपको जैसे मर्जी हो। लेकिन मैं जो यहाँ पे दिखा रही हूँ ये डिज़ाइन देखिए कुछ इस तरीके से तिकोना टाइप का, और इसे हाथ से जैसे उंगली से थोड़ा सा निशान बना लें तो वो भी बहुत सुंदर लगता है, या किसी और चीज़ से इसके ऊपर कोई डिज़ाइन बना लें। मैं सिंपल सा बना रही हूँ, आप भी इस तरीके से बनाना चाहें तो इस तरीके से बना लें। तो ऐसे ही हमें छोटी-छोटी लोई ले, लोई लेनी है सूजी वाले मिश्रण की, और उसके अंदर हमें डालना है ये नारियल वाले लड्डू, और इसको बंद करके और फिर कुछ इस तरीके से हमें आ, उसके डिज़ाइन बनाने हैं। तो चलिए मैं फटाफट बना लेती हूँ। ये बिल्कुल ही बगिया टाइप के मैंने डिज़ाइन डाले हैं, आपको और भी किसी और तरीके से आता हो तो आप और भी तरीके से बना सकते हैं। तो ये हमारी मिठाई बनके तैयार हो गई और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। आप लड्डू के शेप में भी बना सकते हैं, जैसे कि मैंने बीच में एक डाला है उसके ऊपर से इस तरीके से कुछ बादाम या कोई भी किशमिश वगैरह डाल के सजा सकते हैं। और अभी राखी आने वाली है तो आप राखी पे भी अपने भाइयों के लिए ये मिठाई लेके जाएंगे, बहुत खुश हो जाएंगे। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं और ऑल पे क्लिक करें। ऑल पे क्लिक करना बहुत ज़रूरी है। फिर मिलते हैं किसी और रेसिपी।